हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकिंदर सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं अमारे क्लास 9th स्प्रिंट बेच के चेप्टर नमबर वन नमबर सिस्टम का लेक्च फाइफ लेक्चर फाइफ में हम कौन सा टोपिक कवर करने वाले हैं वह हम एक बार देख लेते हैं उसके बाद में हम आगे स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने शुरू के चार लेक्टर नहीं देखे हैं तो पहले उन लेक्टर को देखिए तभी आपको यह लेक्टर नंबर फाइव अच्छे से समझ में आएगा तो च लेक्टर को देख लीजिए उसके बाद में इस लेक्टर को देखना स्टार्ट कीजिए जिससे कि आप लोगों को बहुत सारी चीजे अपने आप ही क्या हो जाई कि समझ में आने लग जाईगी तो देखो ओपरेशन और इरेशनल नंबर्स का क्या मतलब है यानि हम क्या करन करने वाले हैं जैसे कि normal rational numbers होते थे या integers होते हैं उनको add, subtract, multiply, divide करते हैं सेम उसी तरीके से हम लोग क्या करने वाले इरेशनल नंबर्स को भी क्या करने वाले हैं add, multiply, divide और subtract करने वाले हैं तो देखो कैसे करते हैं इसके लिए कुछ basic rules है पहले तो हमें उनको याद रखना पड़ेगा और rules कर याद हो जाते हैं तो उसके बाद में कैसे questions करेंगे ये सारी चीज हम आगे की slides पर देखने वाले तो देखें तो सबसे पहला topic है हमारा जो आज का पढ़ने वाले हैं वह है types of irrational numbers इरेशनल नंबर्स के कितने types होते हैं तो इसको कैसे समझेंगे उसको ध्यान से समझना irrational numbers के मैंने आपर दो types लिखें like irrational numbers और एक unlike irrational numbers दोनों होते क्या हैं उसको समझो देखो इस example को देखो यहां root 3 लिखावा है यहां पर 3 square root 3 है 8 root 3 है और 1 by 2 root 3 है अब इन में common क्या दिख रहा होगा आप लोगों को एक चीज दिख रही होगी कि root 3 तीनों चारों जगे प्यार है actual में जो भी square root में number लिखा होता न इसको बोला जाता है irrational factor irrational factor तो अब यहां चारों numbers में एक चीज common है सब के irrational factors क्या है same है तो ऐसे irrational numbers जिनके irrational factors क्या हो same हो तो उनको हम क्या बोलते है like irrational numbers यह लिख भी दिया है कि irrational numbers having the same irrational factor जिनके irrational factors same होते हैं उनको क्या बोलते है like irrational numbers I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी जैसे मैंने एक और example बनाऊं कि कहीं पर root 5 लिखावा है comma to root 5 लिखावा है तो यह दोनों भी क्या है like irrational numbers है क्यों क्यों क्योंकि यहां root 5 और root 5 दोनों में irrational factor है जो कि common है I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी फिर हम बात करते है unlike irrational numbers just इसका opposite होगा कि जिसमें जो irrational factor है वो क्या हो different हो जैसे मैंने आप एक example बनाऊं जैसे एक है root 2 लिख दिया एक 3 root 3 लिख दिया एक 5 root 7 लिख दिया तो देखो इसमें irrational factor root 2 है यहां irrational factor root 3 है और यहां irrational factor root 7 है एक चीज़ और ध्यान डख ले न कि यह 5 और root 7 यह पूरा एक single number है लेकिन इन दोनों के बीच में क्या है multiply यह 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 एक्चुल में 5 root 7 का मतलब है 5 और root 7 का multiply तो दोनों में से यह वाला part इसका क्या कहलाएगा एक irrational factor कहलाएगा irrational factor और यह वाला बाकी वाला part क्या कहलाता है rational factor कहलाता है ठीक है यह वाला part क्या कहलाता है rational factor I hope यह बात आप लोगों को समझ में आ रहे होगी तो देखो यहां पर तीनों में irrational factors different है तो यह दोनों क्या होंगे unlike irrational numbers अब हमें इन types को पढ़ने की जरुवत क्यों पढ़ी है सबसे पहले यह समझना जरूर है तो जब हम क्या करेंगे operations perform करेंगे जिसमें addition या subtraction करना पढ़ा माल लो हमारे को किसका irrational numbers का तो जब irrational numbers को aid और subtract करोगे तो केवल क्या कर सकते हम like irrational numbers कोई aid या subtract कर सकते है unlike irrational numbers कभी भी aid और subtract नहीं होगे इसको कैसे समझे तो देखो मैंने आपे note भी लिख दिया है कि only like irrational numbers can be added और subtracted अब इसको कैसे समझे तो देखो जैसे हैं आपे लिख रहा है 2 root 2 minus 5 root 2 पहले बात तो यह देखो कि क्या दोनो like है यहाँ पर root 2 और root 2 दिख रहे है root 3 और root 3 दिख रहे है फिर यहाँ देखो 5 plus root 2 minus 10 plus 3 root 2 तो यहाँ पर देखो यह वाले दोनों एक जैसे हैं क्योंकि rational numbers है और यह दोनों के दोनों क्या है एक जैसे है फिर बात करें यहाँ तो देखो यहाँ additional factor कितना है root 2 है और यहाँ additional factor कितना है root 3 तो यह दोनों तो यह यहाँ दिख रहे होंगे कि यह unlike type के हैं तो unlike है तो इनको हम aid नहीं कर सकते अभी मैं आगे भी एक note के अंदर इसको और अच्छे सा explain करूँगा तो इसको हम combined नहीं कर सकते मतलब यही क्या है यहीं पर हमारे को इसको क्या कर देना है stop कर देना इसको आगे solve नहीं कर पाएंगे फिर यहाँ इसको कैसे solve करें यह समझते हैं तो देखो 2 root 3 minus 5 root 3 अब इसको ऐसे समझो कर 2 minus 5 होता तो जैसे normal हम क्या करते थे सब्टेक करते हैं वैसे यहाँ भी सब्टेक करना है बस यह दिहान रखना है irrational factor ऐसे कैसे आजाएगा इसका क्या मतलब हुआ 2 minus 5 कितना होता है minus 3 जब एक number positive होता है एक negative होता है जो larger number होता है उसमें से smaller number को सब्टेक कर दो 5 minus 2 करो तो 3 आएगा लेकिन larger number negative था इसलिए minus 3 आगया और irrational factor क्या आजाएगा ऐसे कैसे आजाएगा तो इसका जो result nical क्या आएगा minus 3 root 3 अब यहाँ कैसे solve करें तो देखो यहाँ पे जो like वाले हैं उनको एक साथ 8 कर लो तो 5 minus 10 तो 5 minus 10 करोगे तो कितना आएगा minus का 5 और ऐसे ही root 2 actual में ध्यान से ध्यान रखना है यहाँ पे यह जो root 2 लिखावा है यह actual में कितना है 1 root 2 तो यह आप लोगों को पता होना चाहिए यहाँ पे 1 है ठीक है तो यह देखो 1 root 2 और 3 root 2 कितना हो गया plus का 4 root 2 I hope यह बात पी आप लोगों को समझ में आगई होगी कि यह root 2 है यह 3 root 2 है combine करने पे कितना हो गया 4 root 2 दोनों plus के थे इसलिए 4 root 2 हो गया अब यह मैंने बता दिया यह unlike है यह like-like को हमने 8 कर दिया अब क्या इसको कैसे समझे तो वो भी समझ ले दे देखो धियान से समझना इसको यह root 2 है यह root 8 है तो आपको देखने से लग रहा हुआ कि यह दोनों क्या है similar है लेकिन यह root 8 को हम क्या कर सकते थोड़ा से simplify कर सकते कैसे है तो धियान से समझना देखो यहhã root 2 को 1 root 2 लिखता हू 4 multiply 2 जब इसको 4 multiply 2 लिख दिया तो ये 4 जब का square root है और 2 का भी square root है 4 का square root आप लोगों को पता होगा कितना होता है 2 होता है तो उस 4 के square root को हम बाहर लेके आ जाएंगे तो ये root 2 ऐसे कैसे चल रहा है plus इस 4 का square root कितना होगा 2 होगा और root में कितना बच गया only 2 बच गया और इसको फिर से आगे solve करोगे तो root 2 और 2 root 2 कितना हो जाएगा 3 root 2 हो जाएगा I hope ये बात भी आप लोगों को समझ में आगई होगी तो ये note हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी कभी irrational numbers को add करना है तो ये देखो कि वो like है या नहीं है अगर like है तो उनको comment कर दो हो रहे है ठीक है जो भी हमारे जो basic rules है plus minus के उनको apply करके और अगर unlike है तो उसको वहीं पे छोड़ दो अब हम देखते हैं हमारा जो main topic था operations and irrational numbers ठीक है irrational numbers के उपर operation perform करने से पहले कुछ rules है उनको follow करना है दो rules तो मैंने यहीं समझा दी है मैंने यहां वापस लिखती है बस कि like irrational numbers can be added or subtracted जैसे कि root 3 और 2 root 3 कितना हो जाएगा 3 root 3 हो जाएगा I hope यह बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी और यहां मैं बता देता हूं कि कहीं पर only root 3 दे रखा है तो इसका मतलब है 1 root 3 कहीं पर minus root 3 कहीं दे दिया तो इसका मतलब है minus 1 multiplied root 3 यह आप लोगों को पता होना चाहिए ठीक है फिर अगला note क्या है कि अगला rule है कि unlike rational numbers cannot be added or subtracted unlike को क्या नहीं कर सकते हैं add or subtract नहीं कर सकते हैं यह पर root 2 plus root 3 है इसको हम क्या नहीं कर सकते हैं cannot be combined combined करके नहीं लिख सकते हैं इसका मतलब ऐसा है कि कहीं पर ऐसा दिया है root 2 plus root 3 तो इसका मतलब यह नहीं है कि हमने क्या कर दिया 2 और 3 को क्या कर दिया combined कर दिया और add करके लिख दिया बराबर root 5 तो ऐसा नहीं होगा यह चीज मैंने note equal करके लिखी है यह चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए ठीक है यह addition और subtraction के लिए यह दोना apply करना है हमारे को अब कई बार क्या होता है इडिशनल numbers को multiply भी करना पड़ता है तो multiply करने के लिए क्या condition जरूरी है वह जैसे addition subtraction के लिए क्या है like होना जरूरी है तो क्या addition numbers को multiply करने के लिए भी like होना या unlike होना जरूरी है तो वो चीज हम देखते हैं तो देखो addition numbers को multiply करने के लिए जो चीज सहीं होनी चीए वो होनी चीए order सहीं होना चीए अब यह order क्या होता है उसको समझो तो देखो जैसे यहाँ पे मैं कोई power 2 number लिख रहा हूँ इसकी यहाँ पे power लिख रहा हूँ 3 ऐसे ही मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ square root 2 square root का मतलब आप लोगों कोई पता होगा कि power कितनी होती है 1 upon 2 कहीं पे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे 5 की power 1 upon 3 लिख दिया मनलो तो यहाँ पे जो यह 3 है यह 1 upon 2 है और यह 1 upon 3 है इसको ही क्या बोला जाता है order बोला जाता है I hope यह बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि order का क्या मतलब है तो अब हमारे को क्या करना है irrational numbers को multiply करना है तो केवल क्या कर सकते हैं हम same order वाले irrational numbers को ही multiply कर सकते हैं किस तरीके से करेंगे वो यहाँ बेको में नहीं लिखा है तो irrational numbers of the same order are multiplied according to the following law कौन सा law है तो देखो यहाँ पे a है पहले इसको मैं यहाँ पे explain कर देता हूँ यह sign कहीं दिखता है तो इसका मतलब होता है square root और इसका मतलब यह है कि इसकी power कितनी है 1 upon 2 यानि order कितना है 1 upon 2 अगर कहीं यहाँ छोटा सा 3 लिखावा है और यह root लगावा है तो इसको बोला जाता है cube root और इसका मतलब होता है power 1 upon 3 लेकिन यहाँ n लिखावा है ठीक है small n लिखावा है छोटा सा तो इसका मतलब होता है nth root जैसा cube root का मतलब होता है third root बोल सकते हो फिर fourth root भी होता है ऐसा कोई साभी रूट हो सकते हैं तो इसको क्या बोलेंगे एंड लिखावा तो एंथ रूट है एंथ रूट का मतलब है पावर कितनी है वन अपॉन एन आइप यह बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी तो देखो यहां पर नंबर है इसका एंथ रूट है मतलब इसकी कितनी है वन अपॉन एन है फिर यहां एक नंबर है भी इसकी इसका भी कौन सा रूट है एंथ रूट है तो इसकी भी पावर कितनी है वन अपॉन एन तो कंडिशन क्या है दोनों की मल्टिप्लाई करने की सेम ओर के होने जी एका ओडर भी कितना है वन अपॉन एन बी का अब हराँ है कि यह जो a और be a उच किया है यह क्या होने चाहिए positive होने चाहिए कुई कि अभी तक हम जो numbers पढ़ते हैं वो सारे के सारे real numbers होते real numbers का मतलब है कि square root में हमेशा positive number जब भी आएगा तो उसका result हमेशा real number निकल के आएगा ठीक है वो उन numbers को हम real numbers बोलते हैं आगे जाके आप 11 में सिखोगे कि यहां square root में negative number भी आ जाते हैं तो उन numbers को इमेशनरी numbers बोल देते हैं तो अभी हमारे सलेबस में के अवल real numbers है तो यहां पर square root में हमेशा positive number होना चाहिए तो इसले मैंने लिख भी दिया है कि A और B दोनों क्या है positive है I hope यह बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी तो अब example से इसको और अच्छे से समझ लेते हैं तो 2 multiply 3 कितना हो जाएगा 6 तो इसका जो result आया multiply करने पर वो कितना आया root 6 आया I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी इसको आप अच्छे से note कर लीजे next slide पर हम यह देखते हैं कि अगर order same नहीं है तो उनको कैसे multiply कर सकते हैं और साथ में multiply के अलावा divide करना हो तो उन इंपोर्टेंट हमारे results है उनको भी हम देखेंगे फिर questions को करेंगे तो आप इसे वीडियो को पोच करके अच्छे से note कर लीजे अब हम एक note देखते हैं पहले कि अगर जो numbers इरेस्टन numbers से इनको multiply करना है तो उनका order अगर same नहीं हो तो क्या करेंगे हम लोग तो सबसे पहला काम हमारा यह होगा कि order same बनाना पड़ेगा और same एक बार order बन गया और उसके बाद में simply जैसा हमने low पड़ा था third वाला low same उसी तरीके से multiply करना है तो देखो यहां पर if the irrational number to be multiplied are not of the same order अगर वो irrational number जिनको multiply करना है वो same order के नहीं है तो we first reduce them to the same order तो हमारे को सबसे पहले उनक अच्छे से explain कर दूंगा and then multiply according to the low तो अभी उसके बाद में जैसे हमने low पड़ा था कि दोनों के क्या करो square root के अंदर या root के अंदर जो भी है उसको क्या कर दो multiply कर दो order क्या रहेगा same रहेगा तो देखो इस example से इसको अच्छे से समझने की कोशिस करते हैं तो यहां पर 3 का order है one upon two five a order 3 upon two तो हमें दोनों का order जाहिंगत तो दो तरीके हैं इसको करने के या तो इसका order भी three by two बना दो या इसका order 3x2 बना दो, या फिर इसको भी 1 upon 2 बना दो, जिससे कि यह भी इसके बराबर हो जाएगा, या दोनों को ही कुछ और बना दो, लेकिन दोनों को फिर दोनों को यह उडर क्या करने है, cya सेम करने, तो देखो मैं आप लोगों को यहां पर explain करने की कोशेश करता हूँ. इसको तो मैं ऐसे कैसे रख रहा हूँ. यहां मैं क्या कर सकता हूँ? 5 की 3 upon 2 है इसको 5 की power 3 लिक सकता हूँ और इस पूरे की power 1 upon 2 लिक सकता हूँ यह आप लोगोंने पढ़ा हुगा power की power multiply होता है जίसे a की power m है और इस पूरे की power पावर कितनी है 1 upon n है तो पावर की पावर आपस में क्या हो जाती है multiply तो m को किस से multiply करेंगे 1 upon n से तो m 1 से multiply होगा इसके नीचे 1 लगा लो तो m को 1 से multiply करेंगे तो कितना बनेगा m और नीचे कितना आएगा n आजाएगा n को 1 से multiply करेंगे मतलब इस result को हम क्या लिख सकते है इस तरीके से convert करके लिख सकते है तो मैंने यही तो किया है इस वाले 3 को यहां लिख दिया और उसकी power कितनी कर दिया 1 upon 2 तो दोनों को multiply करोगे 3 बन जा 3 वापस से क्या बन जाएगा 3 upon 2 इससे अब यहां देखो क्या फाइदा होगा कि दोनों की जो का order है वो कितना बन गया 1 upon 2 1 upon 2 बन गया अब यहां क्या करेंगे simply जो बेस उनको multiply कर देंगे तो 5 की power 3 5 की power 3 का मतलब है 5 को 3 times multiply करना 5 5 जा 25 और 25 5 जा 125 और इसको इसकी power कितनी हो जाएगी 1 upon 2 जब इसको और आ multiply करोगे तो बनेगा 375 और इसकी power कितनी हो जाएगी 1 upon 2 I hope यह चीज आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी तो order आपको सेम बनाना आ चाहिए और हम बाकी के questions आगे करने वाले हैं तो उसके अंदर अच्छे से इसको और समझेंगे बहुत सारे examples के थू अब अग है जिसका order 1 upon N है और इसका order कितना है 1 upon N है B का भी order दोनों divide की form में लिखे में यह हमारा divide है तो simply क्या करो दोनों का order common आ जाएगा N और दोनों को A को के से divide कर दो B से divide कर दो बस ध्यान यह रखना है कि A और B 0 मतलब positive होने चाहिए और यह जो denominator है यह कभी भी 0 नहीं होना चाह क्या तो दोनों को क्या कर सकते है simply 125 divided by 5 इसको इसे divide करो 25 time होगा 25 को square root कितना होता है 5 होता है तो यह हमारा final result आ गया I hope यह चीज भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब कुछ important remarks है remarks मतलब कुछ results है जो तुमें calculations करने के लिए हमेशा use करने पड़ेंगे और वो याद होंगे तो आप लोग क्या कर सकते हो calculation में error कर सकते हो कोई भी mistake कर सकते हो तो वो rules हमारे को पता होने चाहिए इन में से देखो यह दोनों rules तो अभी-अभी मैंने पड़ाया कि अगर आप लोगों को दिया हुआ है A और B यहां पर जो भी मैं कुछ लिखूंगा A B आगे मैं C और D भी यूच करूंगा ध्यानक ना है सारे के सारे positive है ठीक है A और B दोनों square root में लिखे है दोनो multiply form है तो दोनों को क्या कर दो combine करके एक जगे पर लिख सकते हो for example कहीं पर root 3 दे रखा है multiply root 5 दे रखा है दोनो square root है order same है तो दोनों को क्या कर सकते हो 3 multiply 5 बराबर इसका result कित है root 3 से तो दोनों का order same दिख रहा होगा 1 by 2 1 by 2 मतलब square root square root तो इसको इससे divide कर दो कितने time divide होगा 5 time तो result कितना आ गया हमारा root 5 I hope यह चीज़ भी आप लोगों को समझ में आ गई होगे एक चीज़ है जो हमेसा याद रखनी है कहीं पर square root plus minus square root B दे रखा जैसे square root A plus minus square root B तो मतलब यह नहीं है कि दोनों को हमने क्या कर दिया add कर दिया plus कर दिया या minus कर दिया और दोनों का common root लिख दिया मतलब मैं यहां यह समझाना जा रहा हूं कहीं पर root 3 plus root 2 दे रखा है तो इसका मतलब root 3 plus 2 बराबर root 5 नहीं होगा क्योंकि मैं already आपको last slide पर बता चुका हूँ कि यह दोनों के दोनों क्या है unlike rational numbers से इनको combine नहीं किया जा सकता तो यह चीज़ ध्यान अखना बहुत important है तो कई बार बच्चे क्या करते हैं direct इन दोनों को combine करके लिख देते हैं और confidence का साथ बोलते हैं कि जैसे multiply में हो रहा है वैसे ही क्या हो गया edition में भी हो गया I hope यह चीज सद्यान रखना root A और root A इसका मतलब है कि यह one root A है और यह कितना है one root A है दोनों को combine करोगे तो कितना बनेगा two root A ना कि अंदर वालों को हमने aid कर दिया two A two A का square root नहीं बनेगा क्या बनेगा two root A तो यह सही है और यह गलत है यह आप लोगों को पता होना चाहिए अगर यह नहीं होगा पता तो आप लोग क्या करोगे calculation में कहीं भी ऐसा बना आप गलत कर सकते हो और फिर उसके according आगे का result क्या आता रहेगा गलत आता रहेगा I hope यह तो यह चीज हमेशा द्यान रखना किसी भी number square root का अगर square करना हो तो square root हड़ जाएगा क्या आएगा केवल A आएगा कैसे आएगा देखो यहां पर मैं प्रूफ भी बता देता हूं कहीं पर A दे रखा है और इसका square root है इसका मतलब इसकी power कितनी है 1 upon 2 है और इस पूरे की power क कितनी दे रखी है हमारे को 2 दे रखी है और अभी अभी हमने पढ़ा था कि power की power multiply होती है आगे में power in exponent नाम का एक पुरा topic detail में पढ़ाने वाला हूं तो उसमें आप लोगों के और अच्छे से clear हो जाएगा अभी के लिए बस याद रख सकते हो power की power क्या होती है multiply होती है त तो जिसकी कुछ भी power नहीं होती है वो 1 होती है तो देखो यहां पर हमने क्या किया 1 by 2 यानि कि square root था जब इसका square किया तो क्या हो गया square root हट गया या इसको ऐसा भी लिख सकते है कोई number square में उसका square root करे तो भी क्या होगा square हट जाएगा square root से केबल क्या बचेगा a बचेगा एक example के थुरू अगर मैं समझाऊं तो root 3 को root 3 से multiply करना है तो कितना बनेगा 3 बनेगा अगर root 3 का square या root 2 का square करना है तो क्या बनेगा 2 बनेगा I hope यह चीछ भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी अब यहां पहले मैं इन दोनों इसको करके बताता हूं देखो तो इसको कैसे solve करें तो इसको solve करने का क्या तरीका है मैं क्या करूंगा उपर भी root 2 से multiply कर दूंगा नीचे भी root 2 से क्या कर दूंगा multiply इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा मैंने SIQ किया इस topic को मैं आप लोगों को detail में पढ़ाऊंगा rationalization वाले topic में rationalization पढ़ेंगे तो उसमें क्या करेंगे हम जो यह denominator में इस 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 इसनल नंबर में से हमें क्या करना पड़ेगा इसको रेस्तल बनाएंगे तो इसके लिए क्या करना होगा जैसे root A है तो root A को root A से multiply कर दिया जाए तो वो क्या बन जाएगा A बन जाएगा तो अब इसको आगे सोल करने पर क्या बनेगा देखू ए multiply root A उपर तो और नीचे root A कितना हो जाएगा A और A से A divide होगा कितना बचा only A तो अगर कभी ऐसे situation आपी है तो हमेंसा ध्यान रखना है यह वाल 3 multiply root 3 कि root 3 multiply root 3 वापस क्या बन जाएगा 3 बन जाएगा और नीचे कितना है root 3 है root 3 से root 3 divide होगा कितना है 3 आगया root 3 I hope यह चीज़ा आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी अब यह कई बार क्या होता है Square root में कोई बडा नंबर देदेता है तो इसको हमें इतना ही नहीं छोड़ना है इसको आगे भी simplify करना पडते है वो कैसे करते हैं वो जान से समनना तो हमे इसको क्या करना है factors कर लेना ऐसके अंदर अगर हो रहे है तो अगर नहीं हो रहे हैं तो उसको आमें वहीं पर स्टॉप कर देना तो जैसे कि यहां पर 20 है तो 20 के मैं फेक्टर सोच पा रहा हूँ है 4 और 5 मैंने 4 और 5 ही क्यों किया 2 multiply 2 multiply 5 भी लिख सकते हो आप चाहो तो मैंने 4 multiply 5 क्यों किया अब आगे आप लोगों को पता चल जाएगा और इसको मैं लिख सकता हूँ 16 multiply 3 आप इसको और आगे भी solve कर सकते हो 2 multiply 2 multiply 2 मैं इसको इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को calculation करने में एक तो speed बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि 9th standard में दीरे दीरे नहीं कर सकते paper complete करना है आप लोगों को given time में अगर पूरे questions को attempt करना है तो आप लोगों को calculation speed बढ़ानी पड़ेगी तो उसके लिए यह चीज़े आप लोगों को सीखनी पड़ेगी तो देखो यहाँ पर 4 है और multiply 5 है तो अब देखो यह हमने एक rule पड़ा है क्याकर 2 multiply में दिये हैं तो इसको break करके हम क्या लिख सकते हैं अलग-अलग भी लिख सकते हैं तो इसको क्या लिखा जा सकता है root 4 multiply root 5 तो root 4 क्या होता है square root of 4 कितना होगा 2 और root 5 तो इसका result कितना बन गया 4 root 5 यहां पर 16 के लिखने से क्या फायदा होगा इसको 16 square root और 3 का भी square root तो 16 का square root कितना होता है 4 तो इसका result कितना आ गया 4 root 3 आ गया I hope यह चीज़े आप लोगों को समझ में आ गई होगी next slide पर कुछ और हम results है उनको हम देखते हैं और उसके बाद में questions करते हैं तो इसको भी आप वीडियो को पोज़ करके अच्छे से note कर लीजिए अब हम देखते हैं कि कुछ important formulas है उनको कैसे apply किया जाएगा अगर उस type का कुछ हमारा जो operations करते वक्त result बन जाता है तो उसको आगे further कैसे solve किया जाएगा वो हम यहाँ देखते हैं कही बार क्या होता है जैसे यहाँ पर root A है plus या minus कुछ भी हो सकता है बीच में और root B है उसका whole square बन जाए तो इसको कैसे solve करेंगे तो आप लोगोंने whole square वाली का identity पढ़ी होगी 8th class में plus B square plus 2AB और ऐसे ही A minus B का whole square करना हो तो यह क्या होता है A square plus B square minus 2AB तो यह दोनों identities यहाँ पर हम apply करेंगे तो देखो यहाँ पर कुछ A की जगह पर root A है और B की जगह पर root B है और बीच में plus है या minus है तो plus होगा जब plus लेंगे तो इसके साथ में plus का 2AB लिख देंगे और minus होगा तो minus का 2AB के according कर लेंगे तो देखो यहाँ पर क्या होगा A का square अब A की जगह पर कितना है यहाँ पर root A है इसके साथ compare करो तो यहाँ पर मैं इसको एक काम करता हूँ या इसी form में लिखावा रहने देता हूँ देख फिर plus B B की जगह पर यहाँ कितना है root B माइनस होता तब भी plus B इसको आजाएगा फिर क्या आप प्लस अगर plus लोगे तो plus क्या according आएगा 2 A की जगह पर root A और B की जगह पर root B और minus लोगे तो minus क्या recording आजाएगा अब अभी अभी हमने एक last slide पर पढ़ाता है कि root का square होता है तो root अर जाता है तो इसका क्या बनेगा आगे root A का square A बन गया root B का square B बन गया प्लस माइनस अब यह भी हमने पढ़ा दे को root A और root B है इन दोनों के बीच में क्या है multiply है तो जब root A और root B दोनों अलग अलग लिखे हो है तो दोनों को combine करके लिखा जा सकता है तो इसका जो final result बनेगा वो क्या बनेगा to root A I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगे होगी तो मैं एक example यहाँ आप लोगों को करवाता हूँ जैसे यहाँ बनाया हूँ है root 7 minus root 5 का square तो यह क्या बनेगा root 7 का square plus root 5 का square और यहाँ minus है इसलिए minus का 2 root 7 root 5 तो root 7 का square कितना होगा root 5 का square 5 minus 2 इन दोनों को एक उसमें लिखा जा सकते है root 35 हो जाएगा तो यह कितना बनेगा आप यह दोनों like terms है 7 of 5 इन दोनों को comment कर सकते है तो 12 minus 2 root 35 तो यह हमारा क्या आगया final result nical क्या आगया एक example और करते हैं हम तो देखो तो देखो जैसे यहाँ पर इस बार plus दिया हुआ हुआ है बीच में तो क्या होगा root 3 का square plus root 2 का square plus 2 root 3 और root 2 बीच में multiply है आप लोगों को पता होना चाहिए तो root 3 का square 3 होगा root 2 का square 2 होगा plus यहाँ 2 और root 3 और root 2 को multiply करके root 6 लिख सकते हैं तो 3 plus 2 कितना हो गया 5 यहनि 5 plus 2 root 6 तो यह क्या हो गया इसका result हो गया I hope यह topic आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब हम देखते हैं कि कई बार क्या होता है root A plus root B multiply root A minus B root A minus root B type का कुछ बन जाए तो इसको कैसे solve करेंगे तो इसके लिए आप लोगों ने identity पढ़ी होगी कि कहीं पर A minus B और A plus B multiply में होते हैं तो इसका simple result क्या हो जाएगा A square minus B square मतलब A का भी square हो जाएगा B का भी square बीच में क्या जाएगा minus यह कैसे होता है यह सारी चीज़े हम लोग chapter 2 के end में पढ़ने वाले है तो आप लोगों को ढरने की जरुवत नहीं है अभी के लिए बस इसको याद रखो एक्चुल में यह क्या होता है आप लोगों ने 8 में भी पढ़ा होगा तो मैं यह सोचके पढ़ा रहा हूँ कि आप लोगों को 8 की कुछ चीज़े अभी तक याद होगी अगर याद नहीं है तो आप चाहते हो तो इनको क्या कर सकते हो यहाँ पर sideways type का cloud बना के note कर सकते हो तो देखो अब यहाँ भी root a plus root b root a minus root b ध्यान रखना जरूरी नहीं है कि a plus b a minus b दे रखना यह इधर होता यह इधर होता तो भी कोई फरक नहीं पड़ता मोई एक plus का और एक minus तो इसका स्प्ली क्या हो जाएगा a का root a के स्क्वाइर माीनस b का स्क्वा Eigen so उसका है माइनस b की जगंपे रूट भी है तो उसका स्क्वार, compare करे बपता रहाँ इसके साब से यहां पर क्या होगा तो root का square करते हैं तो root हड़ जाता है यहां पर root का square करेंगे तो root हड़ जाएगा remove हो जाएगा तो क्या आएगा final result a minus b आगया I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगई होगी अब यहां करके देखते हैं तो देखो जैसे a minus b और a plus b टाइप का बन गया इस टाइप का तो simply क्या कर दो root 7 square minus root 3 का square root 7 का square तो 7 होगा root 3 का square 3 होगा और जब subtract करेंगे तो कितना आएगा 4 आएगा I hope यह चीज भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आगई होगी अब कई बार क्या होता है जिसे मालनों इसदर भी दोनों का root है और दोनों के root में अलग-अलग है और यहां पर root c और root d है यहां पर root a है और root b है और यहां पर मैं already आप लोगों को last slide पर बता चुका हूँ कि a, b, c, d जो भी square root में यूच कर रहे हो वो सारे के सारे क्या होने चाहिए positive होने चाहिए तो इनको कैसे आगे solve किया जाएगा तो वो अब देखते हैं तो देखो यहां क्या होगा जैसे पहले यहां a को इससे multiply करना पड़ेगा इससे भी multiply करना पड़ेगा फिर root B को भी इससे भी multiply करना पड़ेगा और इससे भी multiply करना पड़ेगा तो पहले root A को root C से करेंगे तो root A root C बनेगा फिर root A को root D से करेंगे तो root A और root D बनेगा फिर root B को करेंगे root C से तो root B root C बनेगा प्लस फिर root B को root D से करेंगे तो root B root D बनेगा ध्यान रखना, sign का भी ध्यान रखना, अभी यहां पे सब positive था, इसलिए मिने बीच में positive लगा दिया, अगर मालनों यह negative होता, यह positive होता, तो negative positive multiply होगे, जहां भी result आता, तो यह negative बन जाता, तो उसके according, आगे हम एक दो example सोर करेंगे, जिससे अच्छे से clear हो जाएगा, तो य root ac, root ad, square root bc, plus square root bd, तो यह इसका final result हो जाएगा, ध्यान रखना, a, b, c, d, positive होने चाहिए, अगर positive नहीं है, तो आप इसको आगे solve नहीं कर पाऊगे, तो इसको कैसे solve करेंगे, तो पहले देखो, root 3 को root 5 से करेंगे, तो root 15 बन जाएगा, फिर root 3 को root 7 से करेंगे, तो root 3 multiply 7, 21 1 बन गया, फिर root 2 को root 5 से करेंगे, तो root 10 बन गया, फिर root 2 को root 7 से करेंगे, तो root 14 बन गया, तो यह इसका क्या आगया, final result हो गया, I hope यह चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी, एक और result है, इसको भी हम देख लेते है, कई बार क्या होगा, जैसे कि मालो तो यहाँ इसका जैसा ही है, कुछ अलग नहीं है, बस इसमें क्या होगा, जैसे root A था, तो यहाँ पे केवल क्या दे रखा है, A दे रखा है, तो simple जैसे हमारे को identity अपलाई कर दी है, बस यह identity लगा नहीं है, तो यहाँ apply कर देते हैं, तो A का square प्लस root B का square, प्लस 2 A की जग अगर यही minus होता, तो यहाँ minus आजाता है, यहाँ क्या आजाता है, तो यहाँ क्या आजाता है, तो यह से example को भी solve करके देख लेते हैं, तो 5 प्लस root 5 का square, मतलब 5 का square, प्लस root 3 का square, प्लस 2 multiply 5, multiply root 3, बेच में plus था, इसलिए plus का लिखा है, 5 का square कितना होता है, 25 प्लस root 3 का square 3, प्लस यह कितना हो जाएगा, 25 जा 10 root 3, यह दोनों 8 हो सकते हैं, तो यह गया 28 plus 10 root 3, यह तो आप यहीं छोड़ सकते हो, यह काम कर सकते हो, इन दोनों में अगर कोई common आ रहा है, तो common भी ले सकते हो, तो देखो, यहाँ दोनों में 2 common आ रहा है, तो 2 बहार ले लेता हूं, यहाँ बचेगा 14, और यहाँ क्या बचेगा, 5 root 3, तो मारा final result क्या हो गया, 2, और फिर bracket में 14 plus 5 root 3, I hope यह बात भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी, अब हम 2 simple question कर लेते हैं, फिर next slide पे, अच्छे वाले questions हम लोग करने वाले, तो simple क्या करना है, 4 root 2 और 5 root 2 को add करना है, तो add करने की condition आप लोगों को पता होनी चीए, addition तभी होगा, जब like क्या होंगे, arrest on numbers होगे, तो यहाँ पे root 5 है, यहाँ रूट 2 है, यहाँ भी root 2 है, दोनो like है, तो हम simple add कर देंगे, तो 4 root 2 और 5 root 2 कितना हो जाएगा, 9 root 2 हो जाएगा, तो 9 root 2 हमारा क हो गया, result हो गया, I hope समझ में आ गया होगा, फिर यहाँ देखो, तो जैसे 7 root 3 minus 2 root 3 plus 3 root 3, तो यहाँ भी देखो, तीनों की तीनों क्या है, like arrest on numbers है, तो simple जैसे add करते हों हम करेंगे, तो यहाँ तो पहले इन दोनों को add कर लो, फिर इसको क्या कर दो, subject कर दो, कैसे भी कर सकते result वही आएगा, तो पहले 7 root 3 में से 2 root 3 को subject करेंगे, तो कितना बचेगा, 5 root 3, फिर उसमें कितना add करना है, 3 root 3, तो कितना हो जाएगा, 8 root 3, I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा, root के साथ अगर आप लोग डील करना सीख जाओगे, तो आप लोगों को calculation आप इसको भी हम solve करते हैं, तो देखो, हमें क्या करना है, simplify करना है, 7 root 2 plus 3 root 32, इसको simplify करना है, तो मैंने सबते पहले तो आप लोगों को अभी बताया था, कि अगर कहीं पे बड़ा नंबर दे रख है, और यह आगे और solve हो सकता है, तो इसको solve करना पड़ेगा, तो यह तो ऐसे क कैसे आजाएगा कितना, 7 root 2 plus, यह 3 ऐसे कैसे चलेगा, क्या हम इसको 16 multiply 2 लिख सकते है, root 32 को, 16 multiply 2 क्यों लिखा है, क्यों कि मैं आगे क्या कर सकता हूं, 16 का square root find कर सकता हूं, तो अब इसको आगे क्या लिख सकते है, 16 root 2 plus 3, multiply है बीच में, root 16 भी होगा, और multiply root 2 भी होगा, और root 16 कितना होता है, 4 होता है, तो इसका result तो कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा, और 4 को 3 से multiply कर देंगे, तो कितना हो गया, 7 root 2 plus, 3, 4, jump, 12, और यह वाला root 2 ऐसे कैसे चल रहा है, दोनों को combine करोगे, तो add हो जाएगा, फिर root 2, root 2, दोनों add हो जाएगे, क्योंकि दोनों के क्या है, irrational factors same है, तो 7 root 2 और 12 root 2 कितना हो जाएगा, 19 root 2, I hope यह आप लोगों को समझ में आ गया होगा, फिर आप हम इसको आगे solve करते हैं, तो देखो, सबसे पहले तो इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं, इसको तो ऐसे कैसे लिख देंगे, 4 root 2, minus, इसको क्या लिखा जा सकता है, 4 multiply 2, plus, यहां मैंने आप लोगों को बताया था, कि अगर नीचे root 2 दे रखा है, तो उपर और नीचे दोनों को क्या कर दो, root 2 से multiply कर दो, जिससे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा, root 2 से root 2 वापस कर जाएगा, फायदा क्या होगा, root 2 और root 2 multiply हो कि 2 बन जाएगा, और हमें देखो, 4 का root होगा, 2 का root होगा, 4 का root कितना होता है, 2 होता है, 4 का root 2 होता है, और यह 2 से multiply होगा, तो यह कितना बन जाएगा, 4 root 2, यहां पे कितना, मैं लिख देता हूँ, देखो, एक step आप लोगों को लिए, 4 का भी square root होगा, 2 का भी होगा, यहां पे क्या होगा, ऊपर तो 5 root 2 और ओओचे कितना बने गया रूट 2 रूट 2 मुल्टीप्लाई ओकर 2 हो गया तो देखो यहां पर क्या होगा Next Step में − — इसका स्कॉआर रूट कितना बनेगा ढँबनेगा multiply 2 यह mice are multiply है बीच प्लस 5 by 2 root 2 तो अब देखो 2 to multiply कर कि कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा plus 5 by 2 root 2 अब एक 4 root 2 minus 4 root 2 तो क्या हो जाएगा 0 हो गया केवल कितना बचा 5 by 2 और उपर square root 2 तो यह हमारा क्या हो जाएगा final result हो जाएगा I hope यह भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा अब हम इसको देखते हैं तो देखो यहां भी बड़े बड़े numbers दे रखें तो पहले कोसिस करो कि इनको हम क्या कर सके simple कर सके तो 48 को क्या लिखा जा सकता है 16 multiply 3 का root लिखा जा सकते माइनस इसको 36 multiply 2 लिख सकते हो आप चाहो तो आप छोटे-छोटे भी कर सब्सक्राइब कर सकते हो factors इसको क्या लिख सकते हो 9 multiply 3 प्लस इसको क्या लिख सकते हो 9 multiply 2 तो देखो 16 का square root तो 4 हो जाएगा और अंदर के अब 3 बचेगा अब मैंने रूट 3 बच गया यह 3 अल्रेडी पहले से 9 का कितना हो जाएगा 3 और अंदर कितना बचा तो ध्यानक नहीं यह 3 पहले वाला था 9 का square root कितना होगा 3 होगा और यह रूट 2 अंदर बच गया तो अब हम यहां कितना हो गया 4 root 3 माइनस 6 root 2 माइनस 3 root 3 और प्लस 3 3 जा 9 root 2 तो जो भी लाइक दिख रहे हैं उनको क्या कर सकते हो एड कर सकते हो तो देखो यह वाले दोनों के दोनों क्या है लाइक है क्योंकि दोनों में irrational factor root 3 है इसमें भी root 3 है तो 4 root 3 माइनस 1 root 3 कितना होगा root 3 होगा अब यहां देखो 9 root 2 माइनस का और 9 root 2 प्लस का और माइनस का 6 root 2 तो यह दोनों भी लाइक है तो 9 root 2 माइनस 6 root 2 करेंगे तो क्या बचेगा प्लस का 3 root 2 तो यह हमारा क्या हो जाएगा final result हो जाएगा I hope यह भी आप लोगों को अच्छे सा समझ में आ गया होगा अब इनको कैसे simplify करते हैं तो देखो तो यहाँ पर multiply की form में लिखा हुआ है तो multiply के लिए जो condition थी वो क्या थी order सेम होना चाहिए तो इसका order कितना है 1 upon 3 इसका भी order कितना है 1 upon 3 वह यहाँ पर छोटा सा 3 लिखा हुआ है इसका मतलब है cube root और cube root का मतलब होता है order 1 upon 3 तो हम इसको क्या लिख सकते हैं दोनों को command करक 4 multiply 16 लिख सकते हैं तो यह कितना बन जाएगा cube root of 64 अब आप लोगों को अगर 8th class का थोड़ा भी अभी तक याद है तो आप एक chapter था cube and cube root तो जो 64 है इसका cube root कितना आता है 4 वह क्यूब रूट का मतलब है किसी भी number को जैसे 3 बार multiply किया मैंने 4 multiply 4 multiply 4 4 4 जा 16 16 4 जा 64 जो 64 आया वह तो क्या किलाता है 4 का cube केलाता है तो जैसे 4 cube करा तो यह जो cube of 4 इसको तो बोला जाता है cube ठीक है और अगर 64 का cube root निकाल दिया जाएगा तो वह कितना आएगा 4 निकल के आएगा बिल्कुल उल्टा होगा तो आप चाहो तो इसको भी upside में note कर सकते हो तो I hope यह भी आप लोगों को समझ में आगया होगा अब यहाँ पर यही सेम चीज है order सेम है 1 upon 4 1 upon 4 4th root है दोनों को simple divide कर सकते है common क्या जाएगा 4th root आ जाएगा इसमें दोनों में मतलब दोनों का 4th root common है जो उसको combine लगा दिया मैंने बाहर तो यह होगा 2 से divide कर दो तो 25 के factors करोगे तो यह होगा 5 की power 4 5 multiply 5 multiply 5 multiply 5 5 5 25 25 25 25 25 और 125 5 जा 625 और इसका 4th root है 4th root का मतलब क्या होता है power 1 upon 4 होता है और यह भी आमें पता है power की power आपस में multiply हो जाती है 4 से 4 divide हो गया 5 की power 1 बची और 5 की power 1 का मतलब कितना होता है 5 होता है तो इसका result कितना निकल के आएगा 5 किसका 625 का 4th root कितना होगा 5 होगा और इसका इसकी power 5 कितनी होगी मतलब 5 की power 4 कितनी होगी 625 और 625 का 4th root कितना होगा 5 I hope यह बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी यहां पर 4 questions हो रहा है इनको भी हम solve करते हैं तो देखो question क्या है 11 plus root 11 और multiply है बीच में यहापे और 11 minus root 11 तो जैसे ही आप लोग question को solve करो तो सबसे पहले तो यह देखा करो कोई identity तो नहीं बन रही है तो यहापे देखो a plus b और a minus b type का दिख्या तो direct हम क्या कर सकते हैं a square minus b square तो a square यानी 11 square minus b square यानी root 11 का square तो 11 का square कितना होता है 121 root 11 से क्या होगा root 11 का square में root अट जाएगा 11 आ जाएगा जब इसको subtract करोगे तो कितना आएगा 110 I hope यह भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा similar question देखो यह minus है यह plus है एक plus है एक minus है तो हम क्या करेंगे simple root a का square minus root 2 का square minus root 2 का square root 8 का square 8 होगा root 2 का square 2 होगा subtract करोगे तो 6 आ जाएगा similar question यह एक minus में एक plus में दे रखा तो वोई identity लगेगी तो 5 का square minus root 7 का square 5 का square 25 minus root 7 का square 7 subtract करोगे तो कितना आ जाएगा 18 आ जाएगा I hope यह चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रही होगी अब यहाँ whole square दे दिया a plus b a minus b type करने यह whole square है तो whole square वाली identity लगाते हैं तो कितना होगा पहले a का square यानि root 3 का square फिर b का square यानि root 7 का square plus 2a a की जगए पर कितना हैगा root 3 b की जगए पर root 7 root 3 का square 3 root 7 का square 7 फिर 2 multiply यह दोनों combine करके एक की root में लिखे जा सकते है 3 7 0 21 इन दोनों को add किया जा सकते है तो यह कितना बन गया 10 plus 2 root 21 यह हमारा क्या हो जाएगा final result हो जाएगा I hope आप लोगों को यह सारे example समझ में आ गए होंगे next slide पर हम दोतीन example score देखते हैं तो इसको अच्छे से आप समझ के note कर लीजिए यह 5 questions और है इनको भी solve करते हैं इसे के साथ फिर हमारा lecture खतम हो जाएगा तो देखिए ध्यान से समझना root के साथ deal करना आना चाहिए आप लोगों को कि बार बार पता नहीं चलेगा आप लोगों को 9th में 10th में कहां कौन से वाले जैसे आप लोग 12th chapter पढ़ोगे hidden formula वाला वहां भी क्या करना पड़ेगा आप लोगों को root कहीं पर बन जाएगा square root में तो इसको कैसे solve करोगे उसके साथ अगर आप लोगों को अच्छे से question solve करने आ गए तो आप कोई से भी problem को क्या कर सकते हो solve कर सकते हो तो देखे अब यहां क्या है कोई identity नहीं दिखरी देखो यहां कोई a plus b a minus b type का नहीं दिख रहा है नहीं कोई whole square दिख रहा है तो अब इसको कैसे solve करे तो जब कुछ ऐसा नहीं दिखे तो simply क्या क positive है तो इतना जंजट नहीं है सब में कुछ भी तो 4 को 3 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 12 plus 4 को root 2 से करोगे तो 4 root 2 plus root 7 को 3 से करोंगे तो एक चीछ और में यहां बता देतों कभी भी क्या होता है root 7 multiply 3 करना है तो यह 3 को क्या है आगे लिखने का trend है यह हमें follow करना है कि 3 को क्या लिखा जाता है आगे लिखा जाता है ठीक है मतलब यो irrational वाले पार्ट को आगे लिख दिया और irrational वाले को बाद में लिख दिया तो आप लोगों को यह ध्यान रखना है तो जैसा कि root 7 को 3 से करेंगे तो क्या बनेगा 3 root 7 इससे कोई फरक नहीं पड़ेगा आगे पिछे होगे तो देखो दोनों का root है तो दोनों को multiply कर सकते है प्लस root 14 अब कुछ 8 हो रहा है तो 8 करो अधरवाइज यहीं छोड़ दो तो इसका like कोई है क्या नहीं दिख रहा इसके like भी कोई नहीं है इसके like भी कोई नहीं है तो यह हमारा क्या हो गया final result हो गया I hope आप लोगों को tuas multiply करेंगे तो 3 root 2 अजाएंगा फुर 2 को 5 से करेंगे यहीं बी % house चा यहीं भी प्लस का जाएगा रूट3 यहीं को 5 से करेंगे तो क्या होगा 5 root 3 अब यह plus का है यह minus का है तो माईनस का पहले हमने इसको इससे कर लिया अब इसको किस्टे करना पड़ेगा इस से multiply करना पड़ेगा तो root 3 और root 2 को plus minus तो minus हो क्या root 3 और root 2 को multiply करने पर क्या बन जाएगा root 6 बन जाएगा यहां पी कोई आगर like दिख रहा है तो इनको add करना है अभी मुझे कोई भी like नहीं दिख रहा है देख लो यह root 2 है यह root 3 है यह root 6 है यह पे कुछ भी नहीं है तो सारे like irrational number से इनको add नहीं कर सकते और यह वाला part rational है तो इसको हम irrational के साथ वैसे भी add नहीं कर सकते I hope यह दोनों example आप लोगों को समझ में आगे होंगे same question यह रहा एक और करके देख लिते तो root 5 को root 3 से करेंगे root 5 और root 3 यह भी plus का यह भी plus का है तो plus का root 15 हो गया फिर इसको इससे करना पड़ेगा तो यह plus का यह minus का होगा root 5 को root 5 से multiply करते हैं तो क्या हो जाएगा only 5 I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ रही होगी यह सारे rules मैंने लिखवा दिये आप चाहो तो अगर आप नोगों जहां भी लिखा है उस page के को पलटके देख सकते हो कि हमने जो rules पड़े है वो आप लोगों को अब देखो इसका फाइदा यह होगा आप लोगों को इतने जादा question करवाने का सबसे बड़ा benefit यह ही है वर kinds of form को 2 Rudolph तो आप लोगों को रट्टा मारने की सच्चेशन नहीं आय है नहीं आ चबमें जाहां तक हो सके वहां तक तो आप लोग कोश्एस करो ज्यादा से ज्यादा question solve करों हूं ज्यादा से ज्यादा question solve करोंगे तो इससे फाइदा यह होगा कि अप लिए लोगों को fórmula अपने आप automatically याद हो जाएंगे तो हमने रूट 5 को इससे कर लिया माइनस two को प्लस के रूट 3 से करेंगे माइनस ये प्लस है तो माइनस आएगा two-kow रूट 3 से करेंगे तो रूट 3 आ जाएगा इसको इससे करना माइनस माइनस multiply okay plus हो जाएगा बीच में multiply था इसलिए और फिर 2 को root 5 से करेंगे तो 2 root 5 अब कोई भी like नहीं दिख रहा है यह root 15 है यह only 5 है यह root 3 है यह root 5 है तो कोई भी like नहीं है तो यह हमारा क्या आगया final result हो गया I hope आप लोगों को यह भी समझ में आगया होगा अब दो question और है इनको भी हम कर लेते हैं तो देखो यहां देखो holy square दिख्या जैसे holy square दिखे तो अपने आप समझ जाओ कि यहां पर identity लगानी है तो identity क्या होती है a square plus b square plus 2ab तो a यहां पर क्या है द्यान से समझना यहां पर a है यह और b है यह दोनों में की बीच में plus है और इसका क्या है all square तो a का square plus b का square plus 2ab तब a यहांनी 2 root 5 का square plus 3 root 2 का square plus 2 multiply a A की जगह पर कितना है 2 root 5 B की जगह पर कितना है 3 root 2 I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई हूँ कि अब square कैसे करें तो देखो यह पर 2 root 5 है यह आप लोगों को पता होगा यह 2 multiply root 5 है इस पूरे का square 2 है तो इसका मतलब है यह 2 का भी square होगा और root 5 का भी square होगा तो 2 का square क्या होता है 4 हो गया और root 5 का square क्या होगा 5 हो जाएगा तो इसको solve करने पर कितना आएगा 2 का square 4 multiply root 5 का square 5 plus 3 का square 9 multiply root 2 का square 2 plus अब यहाँ पर जो root वाले हैं उनको तो एक साथ लिख देता है बाकि सबको एक साथ तो देखो 2, 2 जा 4, 4, 3 जा 12 वे तो एक साथ combine होगा root 5 और root 2 को क्या लिखा जा सकता है root 10 लिखा जा सकता है अब यहाँ पर पहले multiply कर देंगे तो उपर कितना होगा देखो यह होगा 20 plus यह कितना होगा 18 होगा plus 12 root 10 होगा अब इन दोनों को add करोगे तो यहाँ तो बचेगा 19 क्योंकि वापस से 2, 19 2 को 19 से multiply करेंगे 38 बन जाएगा यहाँ पर 2, तो कितना बचेगा 6 root 10 तो यह होगा जगता है कि final answer यह लिखावा हो यह लिखावा हो तो दोनों ही result हमारे क्या है सही है I hope यह भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा इसे के साथ अब हम करते हैं हमारा last question same देखो square दिख गया है तो identity लगी कि बीच में minus है तो minus वाली identity लगी कि तो क्या लिखेंगे इसको 3 root 3 का square plus 2 root 5 का square minus 2 multiply A की जगे पर 3 root 3 B की जगे पर 2 root 5 अब यहाँ पर 3 का भी square होगा root 3 का भी होगा 3 का square होता है 9 root 3 का 3 फिर 9 को 3 से multiply करेंगे तो मैं एक step पहले लिख देता हूँ plus 2 का square 4 root 5 का 5 minus 2 3 जा 6 6 2 जा 12 root 3 और root 5 को करेंगे तो root 15 तो देखो उपर यह हो गया 27 यह हो गया 20 minus 12 root 15 हो गया तो इन दोनों को कमाइंड करो 47 minus 12 root 15 तो यह हमारा क्या हो गया final result हो गया इसको भी आप वीडियो को अच्छे से पोज करके note कर लीजिए इसे के साथ हमारा आज का lecture खतम होता है I hope आप लोगों को यह सारी चीज अच्छे से समझ में आ रही होगी अगर कोई problem आती है तो आप हमें comment करके बता सकते है आप वीडियो को rewind करके देखिए पहले concepts को अच्छे से पढ़ लीजिए उसके बाद में खुद questions को solve करने की कोसिस कीजिए इसके अलावा बाकी के पहले के lectures को आप जरूर देखो जिससे आप लोगों के idea लग जाएगा कि actual में हम real में क्या पढ़ रहे है और इनको कैसे apply करना है इसके साथ ही अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को भी subscribe कर लिजिए और bell icon को दबा दीजिए जिससे की आगे आने वाले सभी lectures के आप लोगों को notification मिलते रहें तब तक के लिए thank you